कि शराब कांड में क्या हुआ, मेघालय के बलात्कार केस में क्या हुआ। और जब हमारी नींद खुली तो मालूम पड़ा कि वो एक सपना था, क्योंकि आजकल के डिबेट में तो जो महत्वपूर्ण विषय है वो एकदम गायब है। लेकिन हम यही उम्मीद करते हैं कि एक दिन जो है ये सब डिबेट्स टीवी में दिखाई देंगे। और ये यहाँ पर उपस्थित बहादुर अच्छे पत्रकार की गलती नहीं है। मैं जानता हूँ आप लोग कोशिश करते हैं और इसलिए मैं आपको सलाम करता हूँ, परंतु जो देश के जो ज्वलंत मुद्दे हैं उसको दरकिनार करते हुए जिस तरह से पाप की जो पानी का स्तर जो है अब नाक के ऊपर जा रही है, उसका जो है एक जी एक महत्वपूर्ण उदाहरण आज के press conference में आपको बताना चाहूंगा। आज का press conference Bharatiya Janata Party और आरएसएस के नेचर में जिस तरह से लगातार बच्ची और महिला के ऊपर अत्याचार कर रहे हैं, बलात्कार, छेड़खानी, यहां तक बच्चे को भी नहीं छोड़ा है, उस विषय में है। कुछ दिन पहले टीवी में सब लोग ने देखा होगा कि nirmala sitharaman जी और smiriti irani जी ने एक बहुत ही खराब एक्टिंग का प्रदर्शन किया था। तो एक तरफ ऑस्कर विनिंग परफॉर्मेंस होता है, एक तरफ golden raspberry, golden raspberry award जो अमेरिका में दी जाती है, जो सबसे घटिया एक्टिंग करते हैं। तो दोनों को एक गोल्डन रास्पबेरी अवार्ड की तरफ के देने के लिए हम अमेरिका के जो पैनल होगा उनसे अनुरोध करेंगे for bad acting, worst acting. इसीलिए कि इनको लग रहा था कि जो टिप्पणी अधीर जी ने टीवी चैनल में दिया था, जो उन्होंने अपनी गलती स्वीकार भी की, उन्होंने कहा कि उनका जबान फिसल गया था, उन्होंने कहा कि आदिवासी महिला के ऊपर एक बहुत बड़ा हमला है, ये smiriti irani जी ने कहा और nirmala sitharaman जी ने। मेघालय में, मेघालय में एक bjp के उपाध्यक्ष हैं बर्नार्ड मराक, वाइस प्रेसिडेंट, ये रहते हैं तूरा क्षेत्र में, गारो हिल्स में। 30 रूम का एक फार्म हाउस है। उस 30 रूम के फार्म हाउस में जो मुख्यमंत्री के घर के पास है, लगातार बच्ची और महिला के बलात्कार और जबरन देह व्यापार के घटना जो है सामने आई है। तीस रूम में जो है लगातार उस तीस रूम के होटल, रिसोर्ट कुछ भी बोलिएगा, वहाँ पर बच्चियाँ, महिला को जबरन पकड़ करके उनके साथ बलात्कार किया जा रहा था। और bjp के उपाध्यक्ष बर्नार्ड माराक उसमें शामिल थे। और bjp तो दुनिया के सबसे बड़ी मिस कॉल वाली पार्टी है, तो मिस कॉल वाली पार्टी तो हमेशा, जैसे मिंत्रा का एडवर्टाइजमेंट आपने देखा होगा, buy one get one free, तो वहाँ तक सीमित नहीं रहा। इस बर्नार्ड मराक के घर में, फार्म हाउस में पैंतीस gelatin sticks, hundred detonators, four crossbows, fifteen arrows और अनेक कार्ट्रिज जो है बंदूक मिले। बर्नार्ड माराक के बारे में मैं आपको और विस्तार से जो आपको बताऊँगा, लेकिन आज का, क्योंकि आज का press conference आतंकवाद से संबंधित नहीं है तो उसके लिए कोई और दिन जो हम लोग बात करेंगे। लेकिन ये महिला के ऊपर जो है जो केस हुआ था, उस केस में एक बच्ची का जो मेडिकल निरीक्षण की गई, उस मेडिकल निरीक्षण में रिपोर्ट आया है कि ये बच्ची को लगातार सेक्सुअली मोलेस्ट एक्सप्लॉइट किया गया है, repeated sexual assault on this child. अब बेराड महाराज जी, नड्डा जी ने तो अभी तक उनको पार्टी से भी नहीं निकाला, कोई चर्चा नहीं है। संस्कारी वाली पार्टी को कोई फर्क नहीं पड़ता है। मिस्टर मराक को कहाँ से पकड़े? उत्तर प्रदेश से, क्योंकि उनको लगा कि वहाँ पर जो है सबसे सुरक्षित जगह होगा तो उत्तर प्रदेश से उनसे पक, उनको मेघालय की पुलिस पकड़ के लिए आई। बर्नार्ड मराक ने बलात्कार और देह व्यापार मेघालय और नॉर्थ ईस्ट के ट्राइबल बच्चियों के साथ किया, लेकिन smiriti irani, nirmala sitharaman को कोई मतलब ही नहीं है ट्राइबल लड़की से, वो तो मैन्युफैक्चर्ड आउटरीच दिखाना था आप लोग को। किसी ने पूछा है क्या? एक भी व्यक्ति ने पूछा है कि ये बच्ची जो आदिवासी लड़की है उसके साथ जो बलात्कार किया जा रहा है वाइस प्रेसिडेंट bjp के बेराड मराक से, और नड्डा जी शांत है, अमित शाह शांत है, और मोदी जी तो वैसे हमेशा शांत रहते हैं इस मामले में। किसी ने नहीं पूछा। जब हम इस प्रेस press conference की तैयारी कर रहे थे तो मैंने, हम सोच रहे थे कि क्या ये एक वन ऑफ केस है कि नहीं। फिर यह हमको जैसे ही हमने इस press conference के लिए अध्ययन करना शुरू किया, क्योंकि बीच-बीच में आपको मिलता रहता है खबरें, अरुणाचल का देख लीजिए, इनके सिटिंग विधायक गोरुक पोडंग इन्होंने 12 अक्टूबर को एक डॉक्टर जो प्रेग्नेंट थी उसको रेप किया। अभी भी पार्टी में है साहब। smiriti irani नहीं पूछेगी, नड्डा जी नहीं पूछेंगे, nirmala sitharaman जी नहीं पूछेंगे, कोई नहीं पूछेगा। अभी भी पार्टी में है। बेल ले, बेल के, बेल लेने के चक्कर में ये विधायक जी दौड़ रहे हैं। और मैं आपको दिखाना चाहता हूं, क्योंकि देखिए कपड़े से तो आप पहचान नहीं सकते। ये है मिस्टर गोरुक, पहचानिए, क्योंकि मोदी जी बोलते थे कपड़े से तो कुछ लोग पहचाने जाते हैं, तो आप पहचानिए। आप सब जैसे टी, टी, पैंट और शर्ट पहने हुए हैं। बर्नार्ड का तो फोटो आपको दिखाना मैं भूल गया, लेकिन बर्नार्ड का फोटो भी दिखा लेता हूं, इनको पहचानिए। देखिए, देखिए स्टाइल देख लीजिए, सेंटर में मिस्टर बेराड मराक। ओके, अरुणाचल के मैंने आपको बता दिया। उसके बाद, उसके बाद मैं आपको और जो है तीन चार जो है इंटरेस्ट नहीं, आठ दस और इंटरेस्टिंग घटनाएं आपको बताना चाहूंगा। आर्म्स के बारे में मैं तो फोटो इसलिए दिखाना चाहता हूँ, ये आर्म्स मिला था मराक जी का घर से। ये है आतंकवाद के खिलाफ लड़ने वाली पार्टी की स्थिति, वो डिटेल बाद में होगा। आप ही के बिरादरी के एक नेहा दीक्षित जी हैं, अभी फ्रीलांसर है। उन्होंने एक पांच पार्ट सीरियल किया था, RSS trafficking of girls in north east. एक मैगजीन, एक पत्रिका में ये स्टोरी छपी। नेहा दीक्षित जी को मैं सलाम करता हूं और आप सबको सलाम करता हूं। उन्होंने कहा कि राष्ट्र सेविका समिति और सेवा भारती ने इकतीस ट्राइबल लड़कियां को आसाम से जबरन अपहरण करके ले गए थे गुजरात। क्यों? संस्कृति समझाने के लिए। smiriti irani जी और nirmala sitharaman को कोई अफसोस नहीं है, आदिवासी महिला के साथ क्या हो रहा है, नॉर्थ ईस्ट के बच्चे के साथ क्या हो रहा है, कोई चिंता नहीं है। ले गया, ले गया। और जब किसी ने जब विरोध किया वहां पर तो दो सौ लोग गुजरात में, और कहां ले गए? गुजरात मॉडल, गुजरात ले गए, दो सौ लोग आए, लोग मां बाप गए पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट करने के लिए, किसी की सुनवाई नहीं हुई। और जब पेरेंट्स जाते हैं, ये इकतीस ट्राइबल बच्चे के मां बाप गए असम पुलिस के वहां एफआईआर करने के लिए, तो ग्रेट असम पुलिस ने अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की। हम लोग सोचते हैं कि अगर हमारे बच्ची को कोई जबरन ले जाए हम पागल हो जाएंगे, है ना? कमाल की बात है, आदिवासी बच्चे को जो है ट्रेन में जबरन ले जाते हैं आरएसएस के लोग। और आप ही के नेहा दीक्षित जी ने एक बहुत ही डिटेल्ड फाइव पार्ट इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म किया था। और आरएसएस ने क्या किया, bjp ने नेहा दीक्षित के ऊपर केस कर दिया।
ये टीवी एंकर के डिबेट में तो नहीं आएँगे भाई साहब, क्योंकि किसी और की बच्ची है। डिबेट तो होगा अनाप शनाप चीज में, दारू मरने वाले गरीब लोग, बलात्कार के जो है पीड़ित लोग, गरीब महिला, आदिवासी बच्ची, तो क्यों डिबेट होगा भाई साहब? क्यों आप जेसीबी से कूद करके डिबेट करोगे? ये तो हमारी भारतीय संस्कृति में नहीं है, इसलिए डिबेट नहीं होगी। अब नीरज शाक्या जी हैं bjp के नेता, अरेरा कॉलोनी में रहते हैं, और इनको पता नहीं नॉर्थ ईस्ट के लड़कियाँ से क्या जो है ना अट्रैक्शन बोलिएगा कि क्या कुत्सित प्रयास करते रहते हैं। ये, ये लाता, ये नीरज शाक्या जी bjp के नेता नॉर्थ ईस्ट से लड़कियों को पकड़ करके नौकरी के नाम पर जबरन जो है देह व्यापार कराता था भोपाल में। कोई न्यूज आर्टिकल नहीं, कोई टीवी डिबेट नहीं, कोई टीवी डिबेट नहीं। आप एंकर से पूछिए, all manufactured nonsense day in and day out. क्योंकि किसी और की बच्ची है, हम तो बोलते हैं कि हमारे बच्चे जो हैं गरीब के, वो चिल्ड्रन ऑफ लेसर गॉड है, बड़े भगवान के बच्चे नहीं है, छोटे भगवान के बच्चे हैं, इसलिए किसी को मतलब नहीं है। टीनू जैन साहब, नरेंद्र मोदी आर्मी ब्रिगेड के फाउंडर मध्य प्रदेश के, ये स्पेशलाइज करते हैं नागालैंड से बच्ची लाने का। अब देख लीजिए स्पेशलाइजेशन bjp का, अब प्रदेश भी सेलेक्ट कर लिया है, लेकिन कोई टीवी चैनल में नहीं दिखाएँगे आप लोग। नागालैंड के बच्चों को लेकर के, आदिवासी लड़की को लेकर के देह व्यापार कराना bjp का टीनू आनंद, कोई न्यूज नहीं है इस देश में। और टीनू आनंद जी क्या करते हैं, विजय वर्गीय जी के साथ फोटो हमको दिखाते हैं फेसबुक में, नरेंद्र मोदी जी के साथ फोटो है, सुरेश प्रभु जी के साथ है। एक और व्यक्ति चंदना चक्रवर्ती जी, वो क्या करती है बंगाल में, bjp के जूही चौधरी जी के, जो वहाँ के महिला, जलपाईगुड़ी के महिला मोर्चा के अध्यक्ष है, जन, महामंत्री हैं, ये एक आश्रय घर चलाती है। वहाँ गरीब लोग आते हैं और गर्भवती महिला आते हैं, गरीब लोग, तो उनसे बच्चे लेकर के उसके जो है बच्चे को बेचते हैं। और कैलाश वर्गीय जी ने इस संस्थान को, इस संस्थान को 22 लाख दिलाया, 22 लाख, जो गरीब का जो बच्चा छीन करके बाहर भेज देते हैं बच्चे को बाहर, लेकिन कोई न्यूज रिपोर्ट नहीं, कोई टीवी डिबेट नहीं, कोई डिस्कशन नहीं, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। smiriti irani जी चिल्लाएँगे वही टीवी डिबेट होगा। smiriti irani जी को चिंता नहीं कि हमारे बच्चे जो हैं गरीब के जो है कोख से छीन करके आप भेज रहे हो बच्चे को, इनका क्या कसूर है, क्योंकि ये गरीब है।
अब एक व्यक्ति है, इनको पहचानिए, अर्जुन भाई विधायक जी, खेड़ा के सरपंच, गुजरात, गुजरात मॉडल, खेड़ा के सरपंच के पत्नी को जबरन पिछले पांच साल से बलात्कार कर रहा है भाई साहब, गुजरात में, जहां अवैध शराब मिलती है। पांच साल से खेड़ा के सरपंच के वाइफ को बलात्कार कर रही है, कंप्लेंट दर्ज हुआ है, लेकिन विधायक जी अभी भी भारतीय जनता पार्टी में है। smiriti irani को चिंता नहीं है, nirmala sitharaman को चिंता नहीं है। मैं इसलिए इतना गुस्सा रहा हूं कि भाई साहब इस देश में क्या किसी तरह के न्याय नहीं है, कोई तरह के न्याय नहीं है। गरीब कहां जाएगा? आप लोग नहीं छापोगे, टीवी नहीं दिखाएगा तो कहां जाएगा आदमी? कुलदीप सेंगर, सत्रह साल की बच्ची का रेप करते हैं, गाड़ी चढ़ा देते हैं पिताजी के ऊपर, बम बम, अभी जेल मुश्किल से गए। स्वामी चिन्मयानंद, bjp के भूतपूर्व सांसद, लगातार एक मेडिकल लॉ, एक लॉ पढ़ने वाली बच्ची के साथ बलात्कार किया, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं। बम बम। भोज, भोजपल सिंह, मध्य प्रदेश के, एक दलित लड़की को घर में बिठा करके लगातार बलात्कार किया बीपीएल कार्ड देने के नाम पर, लेकिन nirmala sitharaman और smiriti irani शांत है, जेपी नड्डा शांत है, मोदी जी शांत है, अमित शाह जी शांत है, क्योंकि दलित का कोई मतलब ही नहीं है, आदिवासी का मतलब नहीं है, महिला का कोई मतलब नहीं है। विजय जौली जी के कहानी तो आप सबको तो अवगत है ही, दिल्ली का ही है, उसके बारे में क्या बोलना। वेंकटेश मौर्य जी ने तो एक लड़की से बलात्कार किया था और बोल दिया कि मैं नेशनल एग्जीक्यूटिव का मेंबर हूं, क्योंकि लड़की डर गई कि bjp का नेशनल एग्जीक्यूटिव है तो उसी बहाने उसको रेप भी कर दिया। मेंबर नहीं है लेकिन bjp का नेता है। निहाल चंद जी राजस्थान के मंत्री जी, बीस साल को बच्ची को पकड़ करके बलात्कार करना। प्रमोद गुप्ता, आसाराम बापू, आसाराम बापू के तो पक्ष में तो पोस्टर भी चला दिया, सुब्रमण्यम स्वामी ट्रेन भी चला दिया। विजय वर्गीय जी और प्रभात जी कूद गए उमा भारती जी बचाने में आसाराम बापू के लिए। कहां न्याय है भाई साहब इस देश में? मैं तो एक भूतपूर्व पुलिस ऑफिसर के नाते मैं बता रहा हूं कि कभी हमने इस तरह का जो है रसूखदार लोग और शक्तिशाली लोग की जो है ना इस तरह का पाप हमने कभी नहीं देखा है। पाप इसलिए हो रहा है क्योंकि उनको मालूम है कि आप कुछ नहीं कर पाओगे, हम दिखाएंगे नहीं, छापेंगे नहीं, बोलेंगे नहीं और पुलिस तो कभी कार्रवाई करेगी नहीं। लेकिन एक दिन जब यह पाप का घड़ा जो भरेगा और जब फूटेगा देश का गुस्सा, तो ये सब लोग उसके जवाब देंगे, आप और हम भी जवाब देंगे। अब लास्ट में हम इतना ही कहना चाहेंगे, क्योंकि मोदी जी के बहुत विश्वास है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के ऊपर। तो जेंडर गैप रिपोर्ट में महिला के जो ऊपर जो अत्याचार हुए इस देश में, एक सौ छप्पन देश में से आ, मोदी जी ने हमको एक सौ चालीसवां स्थान पर पहुंचा दिया है। गनीमत है कि हम अफगानिस्तान से थोड़ा सा ऊपर हैं। अफगानिस्तान, पाकिस्तान हमारे ऊपर है, बर्मा हमारे नीचे होगा, तो अफगानिस्तान अफगानिस्तान जहां पर सीरिया वीरिया टाइप होगा। मोदी जी है तो मुमकिन है। हिंदी के बॉलीवुड के पिक्चर हमेशा जो है देश के वर्तमान स्थिति को बहुत सुंदर तरीके से दर्शाते हैं। तो खलनायक वाली पिक्चर आपको याद होगा, नायक नहीं खलनायक है तू, नायक नहीं खलनायक है तू, जुल्मी बड़ा दुखदायक है तू, जुल्मी बड़ा दुखदायक है तू। ये भारतीय जनता पार्टी और ये महिला के खिलाफ लगातार, और मैंने जो आपको पढ़ा ये तो छोटा सा टिप है, और मैं आपके माध्यम से सिर्फ अनुरोध करूंगा, जब हम लोग फालतू फालतू न्यूज़ में टाइम बर्बाद करते हैं, कभी उस बच्ची का चेहरा भी देख लीजिए जिसकी बलात्कार हुई, उस मां का चेहरा, चार, पत्नी का चेहरा देख लीजिए जो चार साल से इनके विधायक रेप कर रहे हैं। Please, because at the end of the day it is important for us to realise we are in politics and everything will happen, TV debates will happen, we will try to cover up. But this is actually the most ridiculous situation. A bjp vice president can have a 30-room brothel next to the chief minister's house and rape minor children. And India is silent. I am silent, you are silent, we all are silent. Shame on us, shame on everybody. If we cannot protect the children of this country, what is the use of coming and attending this 5 o'clock, 7 o'clock, 8 o'clock, 9 o'clock TV debates and everybody screaming as if it's the most important thing? Our girls are not safe. And they come from the weakest solution. If the RSS is able to traffic 21 girls from Assam, which Neha Dixit has written, and the parents have no justice, if Asaram Bapu can kill family members of girls who he has molested, and we don't report, and we don't show, and we don't write, God save India. And God save India from manufactured, angry ladies in the Rajya Sabha and Lok Sabha. God save us. Any question? Thank you. कोई भी सवाल? इसी।